Hit the first case film 15 जुलाई सिनेमाघरों में रिलीज होने वाली है। फिल्म को स्टारकास्ट आज फिल्म के प्रमोशन के लिए राजधानी जयपुर में एंटरटेनमेंट पैराडाइज स्थित मिराज सिनेमा पहुंची और मीडिया से रूबरू हुई। फिल्म के मुख्य अभिनेता राजकुमार राव और अभिनेत्री Sanya Malhotra, अभिजीत निर्देशक डॉक्टर शैलेश कोलानू और प्रोड्यूसर कुलदीप राठौड़ मौजूद रहे। इसी दौरान अभिनेता राजकुमार राव ने एवन टीवी से खास बातचीत में अपनी इस फिल्म के अनुभवों को साझा करते हुए कहा कि यह फिल्म 15 जुलाई को सिनेमाघरों में रिलीज होगी। फिल्म की शूटिंग का हिस्सा राजधानी जयपुर भी रहा है। ऐसे में सभी प्रदेशवासियों से भी हमें उम्मीद है कि वे ज़रूर इस फिल्म को पसंद करेंगे। वहीं अभिनेत्री सान्या ने अपनी फिल्मी सफ़र के अनुभव को साझा करते हुए कहा कि फिल्म का नाम ही हिट रखा है तो उम्मीद है कि ये ज़रूर हिट होगी। वहीं इस दौरान फिल्म के डायरेक्टर शैलेश कोलानू ने भी अपनी फिल्म से जुड़ी बातें शेयर की। Hit the first case release हुई तेलुगु फिल्म हिट का हिंदी रीमेक है, जिसका निर्देशन डॉक्टर शैलेश कोलानू द्वारा किया गया था। हालांकि मजेदार बात यह है कि हिंदी रीमेक को भी डायरेक्टर शैलेश ने ही डायरेक्ट किया है। इस फिल्म का निर्माण भूषण कुमार, दिल राजू, कृष्ण कुमार और कुलदीप राठौड़ ने किया है। इस दौरान फिल्म की स्टारकास्ट टीम से खास बातचीत की हमारे संवाददाता हनुमंत सिंह चारण ने।
Film hit the first case 15 जुलाई को जो है सिनेमा घरों में रिलीज होने वाली है। फिल्म की स्टार कास्ट टीम यहाँ पर आई हुई है और हमारे साथ है। सबसे पहले हम बात करेंगे आ, सानिया बताएं, आ, डांस सीखा, मॉडलिंग में गई, फिर आप दंगल में पहलवान बबीता बनी, आगे फिर आपने बधाई हो, अब आए हैं आप हिट लेके, नाम ही हिट रख दिया तो पहले से ही पता है क्या हिट होगी?
हाँ, ये तो पता है, इतना कॉन्फिडेंस है कि हिट तो होगी। अ, पर हिट का फुल फॉर्म है होमिसाइड इंटरवेंशन टीम, जो ये स- हमारे डायरेक्टर सर की देन है <laughs> और बहुत ही यूनिक नाम है और I hope film hit भी हो।
आगे एक आपको लगता है कि इस फिल्म में किस तरीके का आपका चैलेंज रहा? जयपुर में भी शूट हुआ, कौन सा ऐसा सीन था जिसमें आपको काफ़ी आपके दिलो दिमाग में अभी भी हो?
अ, पूरी फिल्म है दिलो दिमाग में तो चैलेंजिंग ऐसा कुछ नहीं था। जब आपके साथ राजकुमार राव जैसे एक्टर हों और शैलेश डायरेक्ट कर रहे हों, I thought उसमें कुछ ऐसा चैलेंजिंग नहीं था, बहुत ही इजी लगा।
अच्छा, आपने डांस, मॉडलिंग और एक्टिंग तीनों का कॉम्बिनेशन बिठाया है, कौन सी चक्की का आटा खाया है?
<laughs> पता नहीं, मैं आटा खाती भी नहीं हूँ, मैं रोटी नहीं खाती, चावल खाती हूँ।
चक्की का आटा खाया है।
अच्छा, चावल खाया है।
हाँ।
कौन से खेतों के चावल खाए हैं?
कौन से खेत के चावल?
हम्म, बदलते रहते हैं। दिल्ली में मैं बासमती खाती हूँ, बॉम्बे जाते जाते वो कोलम।
<laughs>
अलग अलग जहाँ मैं जहाँ जाती हूँ वहाँ का मैं खाना खाती हूँ।
आज जयपुर में क्या खाने की तैयारी?
मैंने अभी खाया दाल बाटी।
यहाँ पे भी चावल का है ना?
हाँ अभी चावल भी खा, खाया पर दाल बाटी खाया कढ़ी और दाल बाटी।
पिंक सिटी के बारे में क्या कहना चाहिए?
दिल्ली में मुझे याद है कि दिल्ली में रहती थी मैं तो बचपन में आई थी मम्मा पापा और अपनी बहन के साथ समर वेकेशन में एक बारी और बहुत ज़्यादा ही गर्मी थी।
समर वेकेशन आपका।
समर वेकेशन पर हम हवा महल गए वहाँ की फ़ोटोज़ भी हैं।
अच्छा, आगे आपके कौन कौन से प्रोजेक्ट है जिस पर अभी आप काम कर रहे हैं?
मैंने मैं अभी सैम बहादुर करके एक फ़िल्म है विक्की कौशल के साथ मेघना गुलजार मैम बना रही हैं। वो करने वाली हूँ वो करने वाली हूँ और एक कटहल करके एक मूवी है जो इस साल मैंने करी है शूट।
अच्छा राजकुमार जी बताएँ, तीस से ज़्यादा बड़ी फिल्में कर रखी है आपने और एक्टिंग का लंबा अनुभव है आपको, एक्शन लेकर आए हैं, क्या कुछ है इसके अंदर और जयपुर क्यों लेके आए आप?
कहानी इन्होंने जो सेट की थी उनको लगा था कि क्योंकि ये खुद एक बार बहुत पहले जयपुर आए थे और काफ़ी कनेक्टेड थे जयपुर के साथ। इनको हमेशा से उन आर्किटेक्ट जयपुर का बहुत अच्छा लगता था। तो कहानी थ्रिलर है एक और जयपुर को एक नए तरीके से एक नए तरीके से पेश किया इन्होंने इस फिल्म में। तो कहानी ने मुझे एक्साइट किया था। मुझे था कि मुझे थ्रिलर जॉनरा करना है और कुछ नया करना है। तो इस फिल्म के ज़रिए मुझे वो मौका मिला कि कुछ नए तरीके से मैं अपने आप को चैलेंज कर सकूँ एज एन एक्टर और एक ऐसे थ्रिलर का हिस्सा बन सकूँ जो इतना एंगेजिंग है, जो मुझे पर्सनली बहुत पसंद आया and I am pretty sure कि ऑडियंस को भी बहुत पसंद आएगा।
राजस्थान से कितने प्यार की उम्मीद है? शूट आपने जयपुर किया, जयपुर अच्छी लोकेशन मानी जाती है शूट के लिए, वही बड़ी बड़ी फिल्में शूट हुई है राजस्थान की बात, लेकिन कहीं कहीं राजस्थानी सिनेमा अभी तक इतना नहीं उठा है जितना अ, साउथ में।
राजस्थान से मुझे बेहद लगाव है। मैं भी बहुत पहले से यहाँ पे आ रहा हूँ। मैंने इससे पहले सिटी लाइट्स एक फिल्म यहाँ शूट की थी। काई पो चे का भी हमने एक पोर्शन यहाँ पे शूट किया था और अभी हिट हमने यहाँ शूट किया है। तो बहुत काम किया है मैंने राजस्थान में, मेरे दोस्त भी काफ़ी हैं। तो मुझे यहाँ की ऑफकोर्स यहाँ के लोग, यहाँ का खाना, यहाँ का वेदर, स्पेशली विंटर्स यहाँ की बहुत प्यारी हैं। तो इसलिए बार बार जब भी मौका मिलता है राजस्थान आने का, हम यहाँ पे आते रहते हैं।
अच्छा, आपने ब- कई फिल्में की है, लेकिन आपके जहन में कौन सी फिल्म है जिसको आपको पहचान भी मिली और आप लग, को लगता है कि मेरे लिए वो बेस्ट थी?
मुझे लगता है कि शाहिद से काफ़ी मुझे पहचान मिली क्योंकि उसमें नेशनल अवार्ड था, फिल्म फेयर अवार्ड था, काफ़ी अवार्ड्स मिले थे उस फिल्म को और क्रिटिकली बहुत ज़्यादा एक्लेम थी वो फिल्म। तो लगता है उसने काफ़ी कुछ चेंज किया। ऑफकोर्स पहली फिल्म एल है जिससे ये सब शुरुआत हुई थी, तो उससे वो तो है ही सबसे इम्पोर्टेंट। उसके अलावा बरेली की बर्फ़ी, स्त्री, जिन्होंने एक नए अवतार में पेश किया, अभी हिट है, तो मुझे इससे भी उम्मीद है क्योंकि ये एकदम ही नए अवतार में मुझे लेके आ रही है।
आप मानते हैं कि एक्टर बनने के लिए पहले थिएटर करना ज़रूरी होता है?
ज़रूरी कोई ऐसा गिवन रूल नहीं है कि क्या ज़रूरी होता है। बहुत सारे एक्टर्स हैं जो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं जिन्होंने थिएटर नहीं किया है, स्टेज नहीं किया है बिल्कुल भी। लेकिन लगता है अगर आपके पास वक्त है तो थिएटर्स एक बहुत ही अच्छी एक कला है। और मैंने तो शुरुआत की थी थिएटर से ही, तीन साल मैंने थिएटर किया। तो अगर आपके पास वक्त है और आपके आप करना चाहते हैं पैशनेटली तो थिएटर बिल्कुल करना चाहिए।
शैलेश बताएँ, कॉन्सेप्ट लेकर आए हैं वापस बाज़ार में हिंदी में कन्वर्ट करके, क्या ऐसा लगा आपके मन में, कब ख्याल आया कि मुझे ये करना चाहिए, कुछ नया करना चाहिए? क्योंकि अभी जिस तरीके के कोरोना के बाद अब एक साथ कई फिल्में आ रही है, तो इस दौड़ में अपने आप को हिट बना रखने के लिए हिट लेकर आए हैं, क्या विचार है आपका?
सर जब मैं ओरिजिनल बना रहा था तभी मुझे एक बड़ा ऑडियंस के सामने लाना था इसको क्योंकि क्योंकि हर एक कलाकार का यही होता है लालच कि ये मेरे बड़ा ऑडियंस हो। तो मेरा काम ज़्यादा लोगों के सामने लेके लेके आना था और मैं मुझे मानना था कि ये ये जो इन्फॉर्मेटिव थ्रिलर हैं जो हर दस मिनट में आपको सरप्राइज़ करेगा इन्फॉर्मेशन के साथ या सिचुएशन बेस्ड थ्रिल्स के साथ इसको आप सबटाइटल्स या डब्ड वर्जन में नहीं देखना चाहिए। आपको थ्रिलर थिएटर में बैठ के आपके एक्टर्स और आपके सेंसिबिलिटीज़ के साथ ट्वीक किया हो आ, अलग टॉपिक्स टच करके वही सोल पकड़ के इसको मुझे आपको थिएटर में दिखाना था तो इसीलिए मैंने बनाने की आ, बनाने की डिसीज़न लिया मैंने।
हिट में क्या दिखाने की कोशिश की, किस तरह के कॉन्सेप्ट है?
नहीं ये ये एक आ, केस है जहाँ पर हाईवे में एक एक लड़की गुम हो जाती है और विक्रम जयसिंह जो हैं जो HIT में एक अधिकारी हैं वो उस केस को सॉल्व करने के लिए जाते हैं। तो उनके पर्सनल लाइफ और इस केस कैसे जुड़ जाता है एक पॉइंट में जाके वही है कहानी। आ, लेकिन इसमें ये दिखाने की बहुत कोशिश किया कि पुलिस डिपार्टमेंट में ऑफिसर्स हमारे सोसाइटी को सेफ़ रखने के लिए कितना कितना हार्ड वर्क करते हैं उनके उनके दुनिया कैसा होता है वो इसमें ये एक विंडो है एक मूवी मैं मानता हूँ कि एक विंडो बनाने के लिए कोशिश किया जिससे आप जाके देख सकते हैं कि पुलिस ऑफिसर का लाइफ कितना कितना टफ होता है कितना हार्ड वर्क करते हैं।
टाइटल का क्या है, हिट क्यों रखा?
क्योंकि वो होमिसाइड इंटरवेंशन टीम है HIT का अब्रीविएशन है होमिसाइड इंटरवेंशन टीम। एक डिपार्टमेंट है जहाँ पर पुलिस ऑफिसर्स काम करते हैं। क्राइम होने से पहले उसके रोकने की कोशिश करते हैं जो हर हमारा पुलिस डिपार्टमेंट करने का वही वही कोशिश करते हैं। लेकिन मूवीज़ में कभी ऐसा दिखाते नहीं है हम लोग कि वो लोग क्राइम रोकने के लिए क्या कर रहे हैं। एक मिसिंग पर्सन हो जाता है तो उनका मर्डर होने से पहले क्या क्या करते हैं ये लोग रोकने के लिए ये हाईलाइट करने के लिए मैंने HIT करके लिखा। एंड ऑफकोर्स एक इंटरेस्टिंग टाइटल है कैची टाइटल है जब आप सुनते हैं कि यार हिट है पहले ही हिट बुला रहे हैं इसको ये तो एक कॉन्वर्सेशन तो स्टार्ट हो गया ना टाइटल।
हिट है, पहले ही हिट है। बताएं कोई गाना फिल्म का बताएं एक साथ आके
आ, गाने हैं फिल्म में, तीन गाने हैं। अभी हमने दो गाने बाहर निकाले हैं। एक कितनी हंसी होगी जो एक एक लव ट्रैक है नेहा और विक्रम नेहा और विक्रम के बीच। इसको अरिजीत सिंह ने बहुत ही बेखूब बेखूबी से गाया है, बहुत ही कमाल तरीके से गाया है। और एक है तिनका तिनका जिसको जुबिन नौटियाल ने गाया है। दोनों बहुत अलग गाने हैं लेकिन दोनों को ही बहुत प्यार मिल रहा है।
थोड़ा सा गुनगुनाना चाहेंगे आप?
ये बहुत अच्छा गाते हैं। हम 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 इनको फॉलो करते हैं। हाँ। होगी।
And I will just sing that one that that हाँ संग सिंग सिंग संग तेरे जिंदगी कितनी
हाँ। संग संग तेरे जिंदगी कितनी हसी होगी, कितनी हसी होगी।
हो कितनी हसी हो।
देख सकते हैं ये थी हमारे साथ में Hit द First Case की पूरी स्टारकास्ट जो कि राजधानी जयपुर के अंदर है। इनका कहना है कि 15 जुलाई को सिनेमा घरों में जाइए और ज़रूर इस फिल्म को देखिए और हमें प्यार दीजिए। कैमरा पर्सन रामकिशन सैनी के साथ Hanuman Singh Charan, A one T V news, Jaipur.